बिहार के Patna के एक ऐसे किसान ही अभी हम हैं जो परंपरागत खेती से हट के कुछ नया करने का प्रयास कर रहे हैं। आप टेबल पे रखे हुए देख रहे हो देख रहे होंगे, एक जो है ब्लैक राइस है और एक Magic Rice है। दोनों की अपनी अपनी जो है खासियत है। Magic Rice के बारे में अगर आपको बताएं तो ये इसको जो है खाने के लिए आपको गर्म पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठंडे पानी में भी ये सींच जाएगा और जो जैसे भात होता है नॉर्मल चावल का, वैसे ठंडे पानी में ये बन जाएगा। ब्लैक राइस भी जो है शुगर फ्री होता है, एंटीऑक्सीडेंट इसमें अधिक मात्रा में पाया जाता है और और भी कई जो है इसकी खासियत है। अभी हम हैं Patna से सटे Simra गांव में, जहां उज्जवल जी जो है ये सब जो है चावल की खेती कर रहे हैं, परंपरागत खेती से हट के जो है कुछ नया करने का प्रयास कर रहे हैं। ब्लैक राइस पहले भी उन्होंने उपजा उपजाया है और मैजिक जो राइस है वो इस बार उन्होंने शुरुआत की है। ब्लैक राइस का कैसा आपका अनुभव रहा?
ब्लैक राइस का भी ठीक ही है।
अच्छा, पिछली बार कितना जो है एरिया में आपने ब्लैक राइस की खेती की?
इसका हम आठ कट्ठा किए थे।
अच्छा, आठ आठ कट्ठा में जैसे साधारण जो धान का होता है उपज, उससे इसका कैसा, मतलब अगर तुलना करें तो?
ये जैसे बासमती का दरमन होता है ना, उसी टाइप पर इसका भी होता है।
अच्छा, तो साधारण खेती में जो इनकम होता है उसके मुकाबले इसका क्या रहा?
हाँ। हमको तो अच्छा रहा साधारण से।
अच्छा रहा।
हाँ।
और इस बार आप एक जो है नया जो है चावल की खेती यहाँ पर कर रहे हैं, शायद Patna ज़िले में जो आप पहले ऐसे किसान हैं जो Magic Rice की खेती कर रहे हैं। इस चावल के बारे में बता दें कि पहले ये जो है असम में, अगर मैं सही हूँ तो होता था इसकी खेती। आ, उसके बाद जो है बंगाल में, फिर बिहार में भी जो है चंपारण में एक जो है विजयगिरी नाम के किसान उन्होंने जो है लेके आया, उसके बाद आप यहाँ पे लेके आए हैं। आ, इसकी जब आपने रोपाई की तो अभी दो तीन दो डेढ़ महीने हो चुके हैं, एक महीना, कैसा अनुभव रहा ये एक महीना में? साधारण जो चावल है उसके मुकाबले इसका जो है विकास दर कैसा रहा?
अभी साधारण से तो अच्छा है।
साधारण से अच्छा है।
हाँ, बहुत अच्छा है।
कितना एरिया में अभी आपने Magic Rice की खेती?
चार कट्ठा।
चार कट्ठा। चार कट्ठा में आपने देखा कि साधारण राइस से थोड़ा अच्छा इसका है उपज।
हाँ, साधारण से अच्छा है।
तो आ, चाहेंगे भैया कि आप भी बताइए कि इस रा, राइस में आपको क्या खासियत दिखा अन्य राइस के मुकाबले, मतलब कैसा है ये?
मतलब Magic Rice का ज़रूरत जितना असम को है या फिर बंगाल को है, उससे हमको लगता है कहीं ज़्यादा इसको बिहार में ज़रूरत है। आधा आधा बिहार तो अभी डूबा हुआ है, आप देख रहे हैं, आधा बिहार हम लोग का डूबा हुआ है, जहाँ पे दो तीन महीने लोग अपने छत पे, झोपड़पट्टी पे रहने को मजबूर है। अब वो लोग क्या मतलब ईंधन का जुगाड़ करेगा, कहाँ से गैस, कहाँ से लकड़ी कुछ लाएगा, तब तो भाई चावल बनेगा, पूरा परिवार खाएगा।
अब उस अब ये Magic Rice है, उन लोग को अगर अभी सही समय पर उन लोगों को मिल जाए अभी Magic Rice, तो कहीं भी रहेगा तो अपने ठंडे पानी में डाल के इसको अपना पूरा परिवार कम से कम पेट तो भर सकता है।
ये बिहार के लिए एक वरदान साबित।
वरदान साबित हो सकता है ये। तो ये बहुत अच्छा पहल है।
तो
और आने वाले समय में अगर ठीक ठाक से लोग करें, अच्छे से अच्छे मात्रा में करें, तो बहुत अच्छा स्कोप रहेगा यहाँ पे।
तो ये प्रयोग के रूप में जो है Patna के Simra गांव में इसका जो है रोपाई इसकी की गई है और अगर उपज अच्छी अच्छी रही, अनुभव अच्छा रहा तो आगे चल के इस, इसका जो है खेती बृहद मात्रा में यहाँ किया जाएगा। और जैसा कि भैया ने बताया कि बिहार के लिए एक वरदान साबित हो सकता है। असम में या प्राचीन काल में भी बताया गया कि कुछ सैनिक द्वारा इस चावल का उपयोग किया जाता था, जब युद्ध के दौरान उनको समय नहीं मिलता था तो वो जो है ठंडे पानी में भी कहीं से लेके और इस चावल को सिझा के अपना पेट जो है भर लेते थे। फिलहाल बिहार के हाल आप सब लोग जान रहे हैं, बिहार का एक हिस्सा जो है हर साल डूबता है, बाढ़ जो है हर साल तबाही मचाती है। ऐसे में जो लोग जो हैं बाढ़ के कारण सड़क पे आ जाते हैं, जिनको जो है जीव जीविकोपार्जन का मुख्य जो उपाय होता है वो भी नहीं मिल पाता है, उनके लिए एक वरदान है। वो इस अगर चावल को रखे, इस चावल की खेती करें तो उनके लिए खाने के लिए सोचना नहीं पड़ेगा, राहत सामग्री की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इस चावल को ठंडे पानी में भी डाल के और इस इसे खा के अपना जीवन जो है वो निर्वहन कर सकते हैं। अभी इस वीडियो के बाद जो है आ, खेत में जाके भी और इसका इसका कैसा पौधा है उसको भी आप लोगों को दिखाया जाएगा। फिलहाल जो है इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। आ, एक बार फिर से मैं बता दूं कि ये ब्लैक राइस है, ये भी शुगर फ्री होता है। आ, ये Magic Rice है, ये भी शुगर फ्री है, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन का मात्रा साधारण चावल से इसमें भी ज़्यादा होता है। और जिनको अधिक जानकारी चाहिए डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया हुआ है, आप कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। अगर कोई किसान इस चावल की खेती करना चाहते हैं तो वो उज्जवल जी से आके जो है Simra में मिल सकते हैं और इस चावल के बारे में जानकारी लेके कहाँ से इनको प्राप्त हुआ, कैसे ये खेती कर रहे हैं, वो सब जो है इनसे जानकारी ले सकते हैं। एक खास बात वीडियो के अंत में मैं बता दूं कि अगर आप ब्लैक राइस या Magic Rice की खेती कर रहे हैं तो उर्वरक का प्रयोग ना करें। अगर आप खाद खेत में डालते हैं तो पौधा अधिक बड़ा हो जाएगा और पौधा इसका साधारण चावल से मुलायम हो, होता है वो गिर जाएगा, जिससे आप, आपकी क्षति हो सकती है। तो फिलहाल इस जानकारी के साथ इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।